जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे राजस्थान रॉयल्स और यहाँ पे गुजरात टाइटंस के बीच में आईपीएल का जो मैच नंबर अड़तालीस खेला जाएगा। सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। जो भी इंपॉर्टेंट चीजें सबके बारे में बात करेंगे। क्या क्या हम लोग इस वीडियो में देखने वाले, एक बार आपको वो चीजें क्लियर कर दूं। वेन्यू के स्टैट्स देखेंगे, हेड टू हेड स्टैट्स के बारे में बात करेंगे, प्लेयर की रिसेंट फॉर्म किस प्रकार की रही है, प्लस आपको ये भी बताऊंगा कि भाई किस टाइप के बॉलर के सामने कौन से बल्लेबाज को ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है या फिर कौन सा बल्लेबाज किस गेंदबाज के सामने आउट हो सकता है, यानी कि मैचअप्स भी आपको दिखाऊंगा। और इस वीडियो में आपको जो स्टैट्स मिलेंगे ना वो आपको एक लेवल और थोड़ा सा अप देखने को मिलने वाले, ठीक है। तो स्टैट्स में आपके लिए मैं कोई भी कमी नहीं रखूंगा। आप लोग जब वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आपको भाई स्टैट्स का लेवल भी समझ आ जाएगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना, कोई भी स्टैट्स किसी भी प्रकार के आपको बिल्कुल मिस नहीं करने। चैनल पर नए हो दोस्तों सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक काफी ज्यादा मोटिवेट करता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहां से आपको बता दूं Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े हो तो भाई ये हमारा Telegram Channel है, ज्वाइन कर सकते हो। इसी वीडियो के comment सेक्शन में प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। तो उसके बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल टीम अगर लास्ट मोमेंट पे कोई चेंज करेंगे तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट जरूर किया जाएगा। तो ज्वाइन कर सकते हो भाई, comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आगे बढ़ते यहां से बात करेंगे सबसे पहले वेन्यू के स्टेट्स की। एक एक चीज मैं आपके सामने बहुत बढ़िया तरीके से कवर करूंगा। सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर का वेन्यू रहेगा। टोटल इस वेन्यू पे 49 टी ट्वेंटी मैचेस हुए, 17 फर्स्ट बैटिंग ने विन करे, 32 यहाँ पे सेकंड बैटिंग ने विन करे। आप लोग क्लियर देख पाओगे जो एडवांटेज रहेगा वो सेकंड बैटिंग के फेवर में जाएगा। मतलब जो भी टीम इस वेन्यू पे टॉस विन करेगी वो पहले गेंदबाजी का डिसीजन करेगी। मतलब कि भाई यहाँ पे जो भी टीम टॉस विन करेगी ना वो चेज करना ज्यादा पसंद करेगी। एवरेज जो स्कोर है लगभग 160 के आसपास है, जो कि टी ट्वेंटी के हिसाब से उतना बड़ा स्कोर नहीं है, एक एवरेज स्कोर आप लोग मान के चलना। स्कोरिंग पैटर्न देखोगे 150 से कम यहाँ पे 15 बार ऑलरेडी स्कोर बन चुका है। तो कंडीशंस यहाँ पे ऐसा लगता है कि शायद बैटिंग के फेवर में उतनी ज्यादा ना जाए, बॉलर्स को यहाँ पे ज्यादा हेल्प जरूर हो सकती है। 190 प्लस भी केवल सात ही बार स्कोर बना। तो देखो इतना बड़ा कोई हाई स्कोरिंग वेन्यू तो ये है नहीं, नॉर्मल वेन्यू रहेगा, लेकिन दोनों टीम्स की बैटिंग काफी अच्छी है। लेकिन गुजरात की जो टीम है वो तो लास्ट मैच दिल्ली के अगेंस्ट 130 का भी टारगेट चेज नहीं कर पाई थी, ठीक है। तो बैटिंग किसी भी टाइम किसी भी टीम की फ्लॉप हो सकती है। तो इस वेन्यू पे अगर एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ कोई भी टीम लगाएगी, जो भी पहले बैटिंग करेगी, तो एक बढ़िया टोटल मान के चलेंगे और इतने को यहाँ पे इजीली फिर डिफेंड भी किया जा सकता है। आगे बढ़ोगे रिसेंट मैचेस में देख पाओगे आप लोग यहाँ से लास्ट मैच हुआ था 27 अप्रैल को, जहां पे राजस्थान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 202 करे थे, चेन्नई की टीम चेज नहीं कर पाई थी और 32 रन से राजस्थान ने मैच को विन किया था। सेकंड मैच में देख लो यहाँ पे लखनऊ ने केवल एक सौ चौवन करे, राजस्थान से ही एक सौ चौवन का जो टारगेट था ना वो भी चेज नहीं हुआ। फर्स्ट बैटिंग वाली टीम यानी कि लखनऊ की टीम ने 10 रन से मैच को विन किया। थर्ड मैच में देखोगे हैदराबाद ने 160, राजस्थान ने चेज कर दिया था। फोर्थ मैच राजस्थान ने एक सौ इक्यानवे करे, दिल्ली कैपिटल्स ने एक सौ तिरानवे बना के चेज किया। तो आप लोग एक चीज देख पाओगे, एक मैच में जहां आपको थोड़ा सा बड़ा स्कोर बनता हुआ दिखता है तो वहीं एक मैच में आपको काफी कम स्कोर बनता हुआ दिखता है। और भैया जो कम स्कोर बनता है ना वो यहाँ पे इजिली चेज भी नहीं हो रहा, क्योंकि यहाँ पे लखनऊ ने केवल एक सौ करे, राजस्थान से चेज नहीं हुआ। यहाँ पे देखोगे तो भैया हैदराबाद की टीम देखोगे तो यहाँ पे 160 को तो इजीली चेज करके चली गई थी, तो ये आप लोग ध्यान में रखो। लेकिन फर्स्ट बैटिंग में देखोगे पहले मैच में तो बड़ा स्कोर बना था, तो किसी मैच में बड़ा स्कोर बनेगा, किसी मैच में थोड़ा सा कम स्कोर बनेगा। एवरेज निकाल के चलेंगे 160 से 165 के स्कोर की उम्मीद यहाँ पे हम लोग जरूर लगा के चलने वाले हैं। उसके बाद में हेड टू हेड मैचेस आप लोग देख पाओगे, यहाँ से दोनों टीम्स के बीच में केवल चार ही मैच हुए, जहां पे एक विन किया राजस्थान ने, तीन मैच विन करे गुजरात टाइटंस की टीम ने। और गुजरात के पास में राशिद खान एकमात्र ऐसा गेंदबाज, अगर उनके ओवर बढ़िया निकलेंगे ना गुजरात की गेंदबाजी काफी अच्छा परफॉर्म करेगी। लेकिन अगर राशिद खान की पिटाई कर दी ना किसी भी प्रकार की अगर यहाँ पे राजस्थान के बल्लेबाजों ने, तो मान के चलो गुजरात को फिर यहाँ पे राजस्थान को कम के स्कोर पे रोकना काफी ज्यादा मुश्किल हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे गुजरात के लिए भी काफी ज्यादा मुसीबतें फिर बढ़ सकती है। लास्ट मैच हुआ दोनों टीम्स के बीच में 16 अप्रैल को, यहाँ पे जो है राजस्थान की टीम ने तीन विकेट से मैच को विन किया था। सेकंड मैच ये 2022 का है, जो कि यहाँ पे भी सात विकेट से गुजरात की टीम ने विन किया, यहाँ पे राजस्थान ने विन किया था। और थर्ड मैच में देखोगे तो गुजरात की टीम ने अगेन यहाँ पे सात विकेट से मैच को विन किया था और ये भी दो का मैच है। मतलब दो के सीजन में दोनों टीम्स के बीच में सिर्फ एक ही मुकाबला हुआ, जो कि विन किया राजस्थान की टीम ने तीन विकेट से, ठीक है। राजस्थान गुजरात ने वहां पे एक करे थे और राजस्थान ने 179 बना के सात विकेट पे चेज किया था। आगे आपको मैच भी दिखाऊंगा, बहुत सारी चीजें आपके सामने क्लियर करूंगा, कंप्लीट आप लोग वीडियो देखना, बस स्किप मत करना। उससे पहले आपको बता दूं, अगर आपने Vision11 को डाउनलोड नहीं किया दोस्तों तो डिस्क्रिप्शन में आपको जो है डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। पहली बार साइन अप करोगे आपको पांच सौ रुपये का कैश बोनस भी मिल जाएगा। इस ऐप के अगर मेन फीचर्स की बात करें, सबसे कम आपको यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगी। अदर किसी भी ऐप के साथ में कंपेयर कर लो, सबसे कम जो इंटरफेस रहेगी दोस्तों वो सिर्फ आपको मिलेगी भाई Vision11 पे, ठीक है। उसके बाद में अगर इसके मेन की फीचर्स की बात करें, सेकंड इनिंग fantasy या मल्टीपल कॉन्टेस्ट आप लोग ज्वाइन कर पाओगे। एक सिंगल क्लिक में मैक्सिमम आप लोग दो सौ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर, कर सकते हो। बाकी इससे नीचे आप लोग जितने चाहो यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे। इंस्टेंट आपको विड्रॉल मिलता है, रिवर्स fantasy, बैटिंग fantasy और बॉलिंग fantasy जो आपको देखने को मिलेगी। और ये वाले फीचर्स आपको सिर्फ Vision11 पे मिलेंगे, बाकी किसी, किसी अदर प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलेंगे। आपके फायदे की बात बता दूं, डेली आपको पचास हजार का फ्री गिव अवे मिलता है Vision11 पे आईपीएल के हर मैच में, ठीक है। तो जरूर ज्वाइन कर लिया करो, क्योंकि फ्री का गिव अवे आपका कुछ नहीं जाने वाला। सबसे कम एंट्री फीस है और क्विक आपको यहाँ पे कस्टमर सपोर्ट मिल जाएगा। सबसे कम कंपटीशन के साथ में सबसे कम कमीशन भी आपको Vision11 पे देखने को मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। Refer Code के साथ में साइन अप करोगे तो आपको पांच सौ रुपीज का कैश बोनस भी मिल जाएगा। आगे बढ़ते यहां से बात करेंगे राजस्थान रॉयल्स की प्लेइंग इलेवन के बारे में। इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में मैं बात करूंगा, आप लोग ध्यान से देखते रहना। यशस्वी जायसवाल के साथ में यहां से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे भाई जोस बटलर, तगड़ी फॉर्म में जायसवाल मिलेंगे। लास्ट मैच में सेंचुरी भी लगाई थी संजू सैमसन। देवदत्त पडिक्कल का बैटिंग ऑर्डर मुझे समझ नहीं आ रहा। देखो मेरे हिसाब से देवदत्त पडिक्कल को नीचे बैटिंग करा के राजस्थान की टीम को कुछ नहीं मिलने वाला। अगर इनसे ऊपर बैटिंग करवा ले तो बहुत ज्यादा बेनिफिट है जायसवाल। और यहाँ पे अगर जोस बटलर ओपनिंग कर ले ना, सॉरी यहाँ पे देवदत्त पडिक्कल अगर दोनों ओपनिंग भी करे तो भी काम चलेगा। वन डाउन पे ये बटलर को रख सकते हैं, सेकंड डाउन सैमसन खुद आ सकते हैं।
लेकिन यहाँ पे देवदत्त पडिक्कल को नीचे बैटिंग करा के शायद उतना बेनिफिट इनका राजस्थान ना उठा पाए। सिमरन हिटमायर, ध्रुव जुरेल रहेंगे, जेसन होल्डर ने तो सत्यानाश करवा रखा है राजस्थान की टीम का भाई, और इनकी जगह मैं चाहूंगा इस मैच में एडम जैम्पा को टीम में वापसी जरूर मिले। रविचंद्रन अश्विन रहेंगे, ट्रेंट बोल्ट, संदीप शर्मा, यूजी चहल और यहाँ पे कुलदीप सेन, ठीक है। तो ये जो है प्लेइंग इलेवन ने लास्ट मैच के अकॉर्डिंग चेंज मैं एक्सपेक्ट करूंगा, होल्डर की जगह या तो जैम्पा टीम में वापसी करे या फिर इनके पास में अदर कोई फॉरन प्लेयर है तो ये उनको भी अपनी टीम में वापसी करा सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से प्लेइंग इलेवन एक बार फिर से शायद आपको देखने को मिले। एकमात्र चेंज जेसन होल्डर का मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट करके चलूंगा, बाकी और कोई चेंज नहीं लगता कि यहाँ पे होने वाला है। जायसवाल के पास में तगड़ी फॉर्म है, लास्ट मैच में सेंचुरी भी है, चार सौ अट्ठाईस रन से केवल नौ इनिंग में साढ़े सैंतालीस या फिर अड़तालीस के एवरेज के साथ में, तो तगड़ी फॉर्म में ये बंदा आपको देखने को मिल जाएगा। जोस बटलर थोड़ा सा बल्ला इनका शांत है भाई, पिछले चार पांच मैच अगर आप लोग देखोगे उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं। सैमसन ज्यादा हीटिंग की कोशिश करते हैं उस केस में फिर अपना विकेट देके जा रहे हैं, तो अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में खेलते हैं ना तो संजू सैमसन मेरे हिसाब से हर मैच में अच्छी पारियां खेल सकते हैं, लेकिन बड़ी हिटिंग की कोशिश होती है कि भैया क्या मेंटेलिटी के साथ में आती है, अपनी समझ से बाहर है। पडिक्कल को नीचे बैटिंग में मुझे नहीं लगता कोई ज्यादा बेनिफिट है। सिमरन हिटमायर स्टार्टिंग के कुछ एक मैचेस में अच्छा फिनिश किया था राजस्थान के लिए, लेकिन अभी इनकी फॉर्म भी उतनी बढ़िया नहीं है। ट्रेंट बोल्ट रहेंगे जो कि स्टार्टिंग में ज्यादा इंपैक्टफुल हो सकते हैं, लेकिन डेथ में शायद ये उतने ज्यादा इंपैक्टफुल ना रहे। संदीप शर्मा डेथ में भी अच्छी गेंदबाजी करेंगे, स्टार्टिंग में भी आपको अच्छा स्विंग इनके साइड से देखने को मिलेगा। मिडल ओवर्स के अंदर यूजी चहल और रविचंद्रन अश्विन दो अच्छे आपको स्पिनर्स देखने को जरूर से मिल जाएंगे। तो ये टीम रहेगी राजस्थान रॉयल्स की। पूरे स्टैट्स आपके सामने एक एक प्लेयर के अच्छे से रीड कर सकते हो। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे गुजरात टाइटंस की बात करेंगे। साहा के साथ में गिल ओपनिंग करेंगे, हार्दिक पांड्या, विजय शंकर, डेविड मिलर, अभिनव मनोहर। अगर यहाँ पे साई सुदर्शन फिट होंगे शायद आपको वापसी करते हुए दिखेंगे। राहुल तेवतिया, राशिद खान, नूर अहमद के साथ में मोहम्मद शमी, मोहित शर्मा और यहाँ पे जोशुआ लिटल। मैं जो चेंज एक्सपेक्ट करूंगा यहां से जोशुआ लिटल की जगह पे अल्जारी जोसेफ को टीम यहाँ पे वापसी करवा सकती है। शमी की फॉर्म काफी शानदार है, लास्ट मैच चार विकेट आपको डिफरेंशियल पिक में बोला था भाई कैप्टन वाइस कैप्टन कर लेना। वीडियोस कंप्लीट देखोगे, जो चीज आपको बताऊंगा अगर अप्लाई करोगे, देखो रिस्क तो आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। सेफली खेलना है तो किसी की वीडियो मत देखो, आपको सिलेक्शन बेस्ड टीम बनानी है भाई, सीधा हाई सिलेक्शन प्लेयर्स अपनी टीम में पिक कर लो, बात खत्म, ठीक है। लेकिन उससे आपकी बात बनने नहीं वाली, क्योंकि हर बंदा देखो सेफ टीम लेकर आएगा, सिलेक्शन बेस्ड टीम आपको सबकी मिलेगी, लेकिन आप लोग अपनी टीम में यूनिक क्या चीजें ट्राई करोगे वो डिपेंड करता है कि भाई आप लोग जो है रैंक कहां तक निकाल पाओगे, ठीक है। तो कुछ ना कुछ आपको रिस्क लेना पड़ेगा। जैसा कि लास्ट मैच का अपना रिस्क था मोहम्मद शमी का, आपको क्लियर कर दिया था डिफरेंशियल में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, अगर आपने करी होगी तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा बेनिफिट वहां पे मिला होगा, ठीक है। साहा के साथ में गिल ओपनिंग करेंगे, गिल की फॉर्म अच्छी है, एक मैच में फ्लॉप जा रहे हैं, एक मैच में परफॉर्म कर रहे हैं, लगातार परफॉर्म नहीं आ रही है, वो थोड़ा सा इशू यहाँ पे गुजरात के लिए रहेगा। रिद्धिमान साहा तो भाई देखो आपके लक पे डिपेंड करेगा, क्योंकि केवल सोलह का एवरेज है, उतनी अच्छी फॉर्म में फिलहाल है नहीं। ये देखो स्टार्टिंग में तीस पैंतीस रन करते और फिर अपना विकेट थ्रो करके जा रहे हैं। हार्दिक पांड्या की लास्ट मैच की वो हाफ सेंचुरी किसी काम नहीं आई गुजरात के, क्योंकि एक सौ तीस का टारगेट भी गुजरात की टीम चेज नहीं कर पाई। लास्ट ओवर में बारह या तेरह रन चाहिए थे, वो भी इनसे जो है चेज नहीं करेगा। क्या बैटिंग करी हार्दिक पांड्या ने भाई अपनी समझ से बाहर है, ठीक है। विजय शंकर को जिस मैच में टीम में पिक करे वो ये बंदा फ्लॉप जाता है, और जिस मैच में टीम में पिक ना करे ये बंदा भाई रन मार के जाता है, ठीक है। तो आप लोग देख लेना आपको टीम में पिक करना है या नहीं करना। बाकी पूरे प्लेयर के स्टेट्स है, नूर अहमद आठ विकेट निकाल चुके हैं, राशिद ने यहाँ पे पंद्रह विकेट ऑलरेडी निकाल रखे हैं। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे, यहां से एक एक चीज आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कहीं पे भी आपको वीडियो को ना एक सेकंड के लिए भी स्किप नहीं करना। अगर आप लोग एक पूरे मैचअप्स के साथ पूरे स्टैट्स के साथ में टीम क्रिएट करना चाहोगे। बैट्समैन के स्टैट्स देखेंगे किस टाइप के बॉलर के सामने प्रॉब्लम हो सकती है, और इसके बाद में मैं आपको ना मैचअप्स भी दिखाऊंगा कि कौन से बॉलर के सामने कौन सा बल्लेबाज कितनी बार आउट हुआ। तो स्टैट्स में आपको कोई कमी नहीं रहेगी, आप ध्यान से देख लेना चीजें। सबसे पहले गिल के साथ में स्टार्ट करेंगे। लेफ्ट आर्म चाइनामैन छोड़ दो, सामने वाली टीम में आपको कोई नहीं मिलने वाला। लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने देखोगे अब तक आउट नहीं हुए। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने सात बार, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने चार बार, राइट आर्म फास्ट के सामने पंद्रह, राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने बारह बार और राइट आर्म मीडियम के सामने सत्ताईस बार, राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने तीन बार आउट हुए। अब एक चीज जो आपको समझनी है, एक चीज मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, कोई भी बल्लेबाज हो, हर बल्लेबाज के केस में जो राइट आर्म मीडियम गेंदबाज होगा ना वो आपको मैक्सिमम टाइम दिखेगा किसी भी बल्लेबाज को आउट करता हुआ। यहां पे देख सकते हो सत्ताईस बार आउट कर रखा है राइट आर्म मीडियम गेंदबाज ने शुभमन गिल को। क्यों भैया? क्योंकि रीजन साफ साफ है, राइट आर्म मीडियम जो गेंदबाज होंगे ना वो आपको हमेशा ज्यादा मिलेंगे, ठीक है। मतलब जिनके पास में पेस जो रहेगी वो एक सौ पैंतीस से नीचे आपको देखने को मिलेगी। एक सौ पैंतीस प्लस एक सौ चालीस प्लस की जो पेस होगी ना वो आपको दिखेंगे राइट आर्म फास्ट के अंदर, ठीक है। तो राइट आर्म मीडियम गेंदबाज ज्यादा होते हैं, उस वजह से कोई भी बल्लेबाज राइट आर्म मीडियम के सामने ज्यादा बारी आउट हुआ होता है। अब यहां पे जो चीज समझनी है, फोकस करो यहाँ पे एवरेज के ऊपर आ जाओ, ठीक है। ये चीज आपको बहुत ज्यादा चीजें क्लियर करेंगी कौन सा बल्लेबाज कहां फंसेगा। देखो राइट आर्म फास्ट के सामने देखोगे केवल दो सौ पचास गेंद में दो सौ अट्ठानवे रन है, एवरेज देखोगे केवल उन्नीस का है, मतलब जिस गेंदबाज के सामने थोड़ी सी पेस एक्स्ट्रा होती है, यानी कि लास्ट मैच में अगर आपने देखा होगा एनरिच नोरखिया के सामने ये अपना विकेट थ्रो करके गए थे। लेकिन देखो गिल काफी टैलेंटेड प्लेयर है, मैं ये नहीं कहूंगा कि भैया राइट आर्म फास्ट के सामने आउट ही हो सकता है, ना भी हो, लेकिन इनकी जो कमजोरी है वो हमें दिख रही है कि भैया राइट आर्म फास्ट यानी कि जिसके पास में पेस बढ़िया होगी और सामने वाली टीम में पेस गेंदबाज आपको कौन मिलेगा, स्टार्टिंग में ट्रेंट बोल्ट है, उनके पास में स्विंग भी काफी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा। संदीप शर्मा के सामने ना पेस उतनी बढ़िया नहीं है, लेकिन स्विंग आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो इस मैच में मैं चाहूंगा कि यहाँ पे गिल के बल्ले से रन निकलते हुए मुझे दिख रहे हैं, क्योंकि सामने वाली टीम में कोई भी ऐसा गेंदबाज नहीं है जिसके पास में एक सौ चालीस या फिर एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास की पेस के साथ में जो गेंदबाजी करता हो, लेकिन पेस के सामने इनको प्रॉब्लम होती है। बाकी देखोगे किसी भी टाइप के गेंदबाज के सामने देख लो, एवरेज आपको काफी शानदार दिखेगा। चौवन का average left arm medium, orthodox के सामने साढ़े चौरासी का एवरेज है, लेग ब्रेक के सामने तैंतीस का, मीडियम के सामने बत्तीस का और ऑफ ब्रेक के सामने पिचहत्तर का। तो एकमात्र राइट आर्म फास्ट गेंदबाज जिसके सामने थोड़ा सा स्टार्टिंग में संभल के बैटिंग गिल को करनी पड़ेगी। आगे चलेंगे, यहां से बात करते हैं रिद्धिमान साहा के बारे में। इनका भी आप लोग देखोगे सबसे जो कम एवरेज होता है वो यहां पे दिखेगा आपको। राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज के सामने केवल साढ़े अट्ठारह का एवरेज है, राइट आर्म फास्ट के सामने साढ़े बीस का एवरेज है, मतलब राइट आर्म फास्ट और राइट आर्म लेग ब्रेक ये दो ऐसे गेंदबाज हो सकते हैं जो कि साहा को स्टार्टिंग में परेशान करेंगे और राइट आर्म फास्ट के सामने शुभमन गिल भी थोड़ा सा प्रॉब्लम महसूस कर सकते हैं, वो चीज मैं आपको पीछे बता चुका हूं। लेकिन सामने वाली टीम में कोई भी पेस गेंदबाज आपको उतना बढ़िया नहीं मिलेगा। दूसरी जो चीज ध्यान रखनी है, लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने एक बार भी आउट नहीं हुए, लेकिन, लेकिन लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने सोलह बार आउट हो चुके और सामने वाली टीम में लेफ्ट आर्म मीडियम या फिर लेफ्ट आर्म फास्ट कह लो आप लोग, वो मिलेगा भाई आपको एकमात्र गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट, ठीक है। तो ट्रेंट बोल्ट के सामने साहा को प्रॉब्लम होगी, वो आपको आगे जब मैचअप्स दिखाऊंगा ना आपको और चीजें बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगी, ठीक है। तो ये आप लोग पूरे स्टेट्स देख सकते हो। जो सबसे खराब आंकड़े आपको दिखेंगे साहा के, वो साढ़े अट्ठारह का एवरेज है लेग ब्रेक के सामने, साढ़े बीस का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने। अब लेग ब्रेक गेंदबाज सामने वाली टीम में कोई भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे तो आपको नॉर्मली यूजी चहल मिलेंगे, लेकिन वो काफी लेट गेंदबाजी करेंगे और साहा करेंगे भाई ओपनिंग, ठीक है।
आगे चलते दोस्तों, यहां से देख लो हार्दिक पांड्या की बात करेंगे, इनका जो एवरेज है सबसे कम वो है भैया 21 का एवरेज है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। अब सामने वाली टीम में कोई भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स आपको नहीं दिखेगा, मतलब जो राजस्थान रॉयल्स की टीम है ना उनके पास में मेनली दो स्पिनर रहेंगे, रविचंद्रन अश्विन और यूजी चहल, ठीक है। अब वो टीम अगर ऐड करना चाहिए एडम जैम्पा को टीम में वापसी करवा सकती है, ठीक है, वो भी लेग ब्रेक डालेंगे, लेकिन लेग ब्रेक के सामने ठीक ठाक एवरेज है। अगर पांड्या की बात करेंगे तीस का एवरेज है, लेकिन प्रॉब्लम जो सबसे ज्यादा इनको हो सकती है वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने या फिर भैया लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। सामने वाली टीम में लेफ्ट आर्म मीडियम आपको मिलेगा भैया ट्रेंट बोल्ट, ठीक है। अब क्या हार्दिक पांड्या जब बैटिंग करने आएंगे तब राजस्थान की टीम ट्रेंट बोल्ट का यूज करेगी, वो तो भाई उनके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी ये देखो एक सौ दो गेंद में 126 रन से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने छह बार आउट हुए, दो सौ तैंतालीस गेंद में तीन सौ छिहत्तर रन है राइट आर्म फास्ट के सामने ग्यारह बार आउट हो चुके हैं। बाकी किसी गेंदबाज के सामने उतनी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती। राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने तो अब तक एक बार भी आउट नहीं हुए। टी ट्वेंटी मैचेस की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस की, ना कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच की। तो मेरे हिसाब से इनको जो प्रॉब्लम होगी वो यहां पे हो सकती है या फिर भैया left arm medium left arm orthodox, ठीक है। लेकिन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को आपको सामने वाली टीम में कोई गेंदबाज दिखेगा नहीं, तो हार्दिक पांड्या की इस मैच में परफॉर्म करने के चांसेस हम लोग थोड़े से हाई करके चलेंगे। उसके बाद में विजय शंकर की बात करते हैं। विजय शंकर के स्टैट्स देखोगे सबसे कम जो एवरेज दिखेगा वो चाइना मैन के सामने है, लेकिन चाइना मैन सामने वाली टीम में कोई गेंदबाज नहीं है तो चाइना मैन को हटा दो आप लोग यहां से, ठीक है। उसके बाद में जो सबसे कम एवरेज आपको दिखेगा साढ़े अठारह या फिर अठारह के आसपास का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने, मतलब भैया पेस के सामने गुजरात के बैट्समैन को प्रॉब्लम कहीं ना कहीं होगी। अब सामने वाली जो टीम है राजस्थान की वो भैया कौन से पेस गेंदबाज को खिलाएगी, कुलदीप सेन के पास में बढ़िया पेस है, ठीक है, वो जरूर बेनिफिट उठा सकते हैं इस मैच में। ट्रेंट बोल्ट के पास में पेस ठीक ठाक है, ज्यादा पेस नहीं है, एक सौ पैंतीस एक सौ छत्तीस तक गेंदबाजी वो जरूर डाल सकते हैं, लेकिन उसके साथ में स्विंग जो उनकी गेंद में रहेगा ना वो काफी हेल्प उनको कर सकता है कि वो स्टार्टिंग में विकेट्स भी निकाल ले। तो यहां पे मैं देखो शुभमन गिल का चांस नहीं समझूंगा, मैं यहां पे साहा के चांस जरूर समझूंगा जो स्टार्टिंग में विकेट थ्रो करके जा सकते हैं। अब एक चीज आपको जो समझनी है, विजय शंकर आएंगे भाई मिडल में आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। अब मिडल ओवर में गेंदबाजी कौन करेगा, सामने वाली टीम की साइड से या तो यूजी चहल करेंगे या फिर करेंगे रविचंद्रन अश्विन। अब देखो ऑफ ब्रेक के सामने तेईस का एवरेज है, लेग ब्रेक के सामने देखोगे साढ़े उनतालीस का एवरेज है, मतलब चहल के सामने शायद इनको उतनी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, लेकिन रविचंद्रन अश्विन के सामने थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि साठ गेंद में केवल बानवे रन और चार बार आउट हो चुके हैं, तो ऑफ ब्रेक के सामने थोड़ा सा इनको संभल के बैटिंग जरूर करनी पड़ेगी। मतलब यहाँ पे भैया विजय शंकर वर्सेज में देखना चाहूंगा रविचंद्रन अश्विन किस प्रकार के मैचअप्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो गुजरात के जो टॉप के चार प्लेयर हैं उनके पूरे स्टेट्स आपके सामने, इसके बाद में मैचअप्स भी दिखाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग बस वीडियो को एंजॉय करते रहो। यहां से बात करते हैं एक बार राजस्थान के जो मेन बल्लेबाज है उनकी। सबसे पहले यशस्वी जायसवाल, यहां पे आप लोग नोटिस करना एक चीज, सबसे जो कम एवरेज है साढ़े अट्ठारह का वो है भैया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। अब जायसवाल है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, लेकिन लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन को लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने नॉर्मली ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए क्योंकि गेंद पड़ के ना थोड़ा अंदर आएगी और वहां पे सोर्स लगाना थोड़ा ईजी पड़ता है। लेकिन इनको देखोगे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने साफ साफ आपको कमजोरी दिखेगी, पांच बार आउट हो चुके केवल छिहत्तर गेंद में। अब सामने वाली टीम है भैया गुजरात टाइटंस की, ठीक है। अब गुजरात टाइटंस की टीम में कोई भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज तो है नहीं, ठीक है। वहां पे जरूर राहुल तेवतिया का यूज अगर करना चाहे ना तो कर सकती है गुजरात टाइटंस की टीम, लेकिन अभी तक उन्होंने राहुल तेवतिया से ज्यादा गेंदबाजी नहीं करवाई। तो भैया देखो यहां से तो इनकी प्रॉब्लम मुझे कुछ ज्यादा नहीं दिखेगी, क्योंकि सामने वाली टीम में फिलहाल कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज नहीं है, तो आप लोग इसको एक बार कट कर दो, ठीक है। उसके बाद में इनकी जो मेन कमजोरी आपको दिखेगी राइट आर्म मीडियम के सामने पच्चीस का एवरेज है और यहाँ पे बीस बार अपना विकेट दे चुके हैं, लेकिन ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ राइट आर्म मीडियम के सामने हर बल्लेबाज आपको मैक्सिमम टाइम्स आउट होता हुआ जरूर दिखेगा, ठीक है। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने साढ़े तेईस का एवरेज है और नौ बार अपना विकेट थ्रो करके जा चुके हैं, ठीक है। तो ये पूरे मैचअप्स हैं, आप लोग देख सकते हो ध्यान से यशस्वी जायसवाल के। उसके बाद में आगे बात करेंगे यहाँ से भैया जोस बटलर की, ठीक है। अब बटलर की आप लोग प्रॉब्लम देखने की कोशिश करोगे ना, कोई भी मेरे हिसाब से ऐसा गेंदबाज नहीं है जिनके सामने इनका एवरेज आपको काफी कम मिलेगा, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मुझे जो दिख रहा है ना वो छब्बीस का एवरेज है right right arm leg break के सामने। अब सामने वाली टीम में राइट आर्म लेग ब्रेक आपको मिलेगा सिर्फ भैया राशिद खान, ठीक है। या फिर भैया देखो राइट आर्म लेग ब्रेक को राशिद खान में मान के चलूंगा, लेकिन जो उल्टे हाथ से गेंदबाजी करवाएगा वो रहेगा नूर अहमद, ठीक है। उनके सामने शायद उतनी ज्यादा प्रॉब्लम इनको फेस ना करनी पड़े, लेकिन राशिद का यूज स्टार्टिंग में तो गुजरात की टीम करेगी नहीं, क्योंकि जोस बटलर तो करेंगे ओपनिंग, लेकिन ओपनिंग करेंगे तो इनको या तो भैया फास्ट गेंदबाजी को खेलना पड़ेगा। फास्ट बॉलर्स के सामने देखोगे लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने तिरसठ का एवरेज है, राइट आर्म फास्ट के सामने पैंतीस का, और भैया राइट आर्म मीडियम के सामने साढ़े अड़तीस का, मतलब तेज गेंदबाजी से उतनी प्रॉब्लम फेस शायद ना करनी पड़े। लेकिन आपको आगे मैं मैचअप से दिखाऊंगा इनको जो प्रॉब्लम हो सकती है ना मेरे अकॉर्डिंग, वो शायद यहाँ पे मोहम्मद शमी इनको जरूर स्टार्टिंग में थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं या फिर विकेट भी निकाल दे, ठीक है। वो आप लोग थोड़ा सा देख लेना, आगे आपको जब मैं पूरे मैचअप दिखाऊंगा तो और चीजें आपको बेहतर तरीके से क्लियर हो पाएंगी। यहां से बात करते हैं भैया संजू सैमसन के बारे में, ठीक है। अब सैमसन की बात करेंगे तो आप लोग यहां से एक चीज देखना चाहोगे तो यहां से जो सबसे कम आपको एवरेज दिखेगा ना वो उतना किसी प्लेयर के सामने प्रॉब्लम इनको नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी थोड़ी सी कम आपको दिखेगी यहाँ पे लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। सामने वाली टीम है गुजरात टाइटंस, उनके पास में लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज आएगा भैया जोशुआ लिटिल। अब उनके साथ में गेंदबाजी करवाएगी या फिर नहीं करवाएगी, नॉर्मली राशिद के सामने इनके स्टैट्स काफी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएंगे। वो मैं आपको आगे जब वीडियो में चीजें कवर करूंगा ना तो आपको और बढ़िया तरीके से बताऊंगा कि कौन से गेंदबाज ने किस बल्लेबाज को कितनी बार आउट कर रखा है। तो यहां से इनकी मुझे ज्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। बाकी के गेंदबाजों में देखोगे राइट आर्म मीडियम के सामने साढ़े छब्बीस या फिर सत्ताईस का एवरेज है, यहाँ पे इनका सत्ताईस का एवरेज आपको मिलेगा लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने। बाकी गेंदबाजों के सामने उतनी प्रॉब्लम शायद इनको फेस ना करनी पड़े। ऑफ ब्रेक के सामने तो बहुत तगड़ी फॉर्म होती है, छह ही बार आउट हुए दो सौ उनासी गेंद में, लेकिन साठ के ऊपर का एवरेज है, तो ऑफ ब्रेक के सामने तो ज्यादा प्रॉब्लम इनको फेस नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा देख लेना। जो मेन प्लेयर थे दोनों टीम्स के उनके ये आपको स्टैट्स दिखा दिए। आगे चलेंगे, यहां से बात करते हैं अब बैट्समैन और बॉलर्स के मैचअप्स की। अब ध्यान से देखना, फिर से बता दूं कोई भी चीज मिस मत करना। राजस्थान के बल्लेबाजों की बात करते हैं गुजरात के बॉलर्स के सामने यशस्वी जायसवाल राशिद खान के सामने एक बार आउट हुए, हार्दिक पांड्या के सामने एक बार आउट हुए, शमी के सामने विकेट नहीं था जो कि सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि शमी एक ऐसे गेंदबाज है जो स्टार्टिंग में राजस्थान के बल्लेबाजों को परेशान कर सकते हैं, लेकिन शमी के सामने स्टैट्स काफी बढ़िया मुझे दिखे यहाँ पे।
अगर मैं जायसवाल की बात करूंगा, हार्दिक पांड्या के सामने जरूर एक बार आउट हुए और अब सम्मी के साथ में ना गेंदबाजी करते हुए आपको शायद यहाँ पे हार्दिक पांड्या दिखेंगे। अब जोशुआ लिटल की जगह अगर टीम यहाँ पे अल्जारी जोसेफ को खिलाएगी ना तो शायद वो गेंदबाजी करते हुए दिखे, लेकिन हाई चांस रहेंगे सम्मी और यहाँ पे हार्दिक पांड्या स्टार्टिंग में गेंदबाजी करेंगे तो सम्मी के सामने उतनी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हार्दिक के सामने एक बार आउट जरूर हो चुके। उसके बाद में आगे देखोगे जोस बटलर के स्टैट्स की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ से बटलर की आपको कमजोरी दिखेगी, सम्मी के सामने दो बार आउट हो चुके, केवल फिफ्टी गेंद में सेवेंटी नाइन रन है, ठीक है। तो मैं समझूंगा सम्मी के सामने अगर बटलर ने इस मैच में काफी अच्छी बल्लेबाजी कर दी ना तो शायद अदर कोई गेंदबाज गुजरात की टीम का बटलर को उतना परेशान ना कर पाई। मोहित शर्मा के सामने भी दो बार आउट हुए, राशिद के सामने चार बार आउट हो चुके, लेकिन राशिद थोड़ा सा लेट गेंदबाजी करेंगे और जब तक अगर यहाँ पे बटलर टिक गए ना तो भाई फिर तो बटलर शायद यहाँ पे राशिद को भी अपना विकेट ना देके जाए। बट प्रॉब्लम हमें दिख रही है राशिद खान के सामने भी और यहाँ पे मोहम्मद शमी के सामने भी, ठीक है। हार्दिक पांड्या के सामने एक बार जरूर आउट हुए, लेकिन रन भी बढ़िया कर रखे, देख पाओगे छब्बीस गेंद में सैंतालीस रन है, ठीक है। सम्मी देख सकते हो फिफ्टी गेंद में से तीस गेंदे तो सम्मी ने डोट डाली। अगर मैं यहाँ पे बात करूंगा जोस बटलर के सामने तो सम्मी वर्सेस जोस बटलर ये जो बैटल रहेगी ना बॉस, अपने को देखने में काफी ज्यादा इंटरेस्ट आने वाला है। उसके बाद में बात करते हैं भाई संजू सैमसन की। एक बार मोहित शर्मा को आउट हुए, दो बार हार्दिक पांड्या को, एक बार राशिद खान को, एक बार मोहम्मद शमी को और एक बार नूर अहमद को, ठीक है। राशिद के सामने नॉर्मली काफी अच्छी बैटिंग करते हैं, बानवे गेंद में एक सौ नौ रन और एक ही बार आउट हुए, जो कि सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि कोई भी गेंदबाज अगर राशिद के सामने बानवे गेंदें फेस करेगा ना, कम से कम दो से तीन बार अपना विकेट जरूर थ्रो करके जाएगा, लेकिन ये सिर्फ एक बार आउट हुआ बंदा, तो मतलब राशिद के सामने काफी अच्छी बैटिंग कर सकते हो। लास्ट मैच के अगर आप लोग स्टैट्स उठाओगे ना तो आपको क्लियर दिखेगा राशिद के सामने संजू सैमसन ने काफी अच्छी हिटिंग भी करी थी, ठीक है। उसके बाद में देवदत्त पडिक्कल जो नॉर्मली थोड़ा नीचे बैटिंग करेंगे, राशिद के सामने तीन बार आउट हुए, हार्दिक पांड्या के सामने एक बार। अब मैं आपको जो आपको एक चीज स्टार्टिंग में भी बोल चुका हूं कि यहां पे अगर राजस्थान की टीम ने राशिद खान की पिटाई कर दी ना या फिर उनको विकेट अपना नहीं दिया तो भाई गुजरात के जो गेंदबाज रहेंगे ना वो ऑलरेडी थोड़ा प्रेशर में आ जाएंगे, क्योंकि एकमात्र गेंदबाज राशिद खान जिनके चार ओवर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो अगर उनकी पिटाई कर दी तो बाकी गुजरात के गेंदबाज तो फिर जरूर आपको प्रेशर में देखने को मिलेंगे। उसके बाद बात करेंगे सिमरन हिटमायर की। सम्मी के सामने चार बार, राशिद के सामने दो बार, हार्दिक के सामने एक बार आउट हुए, जोसेफ के सामने एक बार, ठीक है। तो सम्मी और यहाँ पे राशिद दो आपको पता है इंपॉर्टेंट पिक्स है और हर बंदा इनको स्मॉल लीग की टीम में जरूर पिक करके आने वाला है। ये बात हुई दोस्तों राजस्थान के बल्लेबाजों की। अब बात करते हैं गुजरात के बल्लेबाजों की, किसके सामने भाई? राजस्थान के बॉलर्स के सामने। सबसे पहले गिल के साथ में स्टार्ट करेंगे। अब गिल की जो कमजोरी मैं आपको बता चुका हूं पीछे, राइट आर्म फास्ट यानी कि पेस के सामने थोड़ी प्रॉब्लम होती है, लेकिन सामने वाली टीम में उतनी पेस वाला कोई गेंदबाज है नहीं। बोल्ट के सामने एक बार आउट हुए, संदीप के सामने एक बार, कुलदीप सेन के सामने आउट नहीं हुए, यूजी चहल के सामने एक बार, ठीक है। उसके बाद रिद्धिमान साहा चहल के सामने दो बार, जो कि मैं आपको पीछे ऑलरेडी बता चुका हूं कि लेग ब्रेक के सामने प्रॉब्लम होने वाली है, बट लेग, लेग ब्रेक गेंदबाज आएगा काफी लेट, वो ध्यान रखना। एक बार आउट हुए यहाँ पे एडम जैम्पा के सामने, बोल्ट के सामने तीन बार। अब लास्ट मैच के जो स्टैट्स मैंने आपको दिए थे जब इन दोनों टीम्स का मैच था, उसमें भी मैंने आपको ये चीज बोली थी, ठीक है। एक बार फिर से देख सकते हो यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट के सामने बाईस गेंद में केवल बाईस रन है और तीन बार आउट हो चुके हैं। तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट के सामने रिद्धिमान साहा को प्रॉब्लम जरूर होने वाली है। अब मैं हंड्रेड परसेंट ये तो नहीं कहूंगा कि भाई विकेट ही चला जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम जरूर आपको देखने को मिलेगी। हाई चांस है कि यहाँ पे एक बार फिर से ट्रेंट बोल्ट जो है रिद्धिमान साहा का विकेट जरूर निकाल दे, ठीक है।
बाकी चहल आएंगे तब तक तो भाई यहाँ पर रिद्धिमान साहा का काम तो ऑलरेडी हो चुका होगा। उसके बाद में हार्दिक पंड्या की बात करते हैं, यहाँ से देखोगे एक बार आउट हुए जैम्पा को, एक बार आउट हुए ट्रेंट बोल्ट को, संदीप को एक बार। चहल के सामने थोड़ी प्रॉब्लम है जो कि आपको पीछे मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज इनको काफी परेशान करता है, लेकिन राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने ये काफी अच्छी बैटिंग करते हैं, ठीक है। तो लेग ब्रेक में देखोगे यूजी चहल के सामने इनको थोड़ी प्रॉब्लम जरूर होगी, कम से कम दो से तीन ओवर मेरे हिसाब से ट्राई जरूर करे राजस्थान की टीम हार्दिक पंड्या के सामने जब भी ये बैटिंग करने आएंगे। तो यहाँ पे आपको क्लियर प्रॉब्लम दिख रही है यूजी चहल वर्सेज हार्दिक पंड्या। विजय शंकर की बात करेंगे, एक बार आउट हुए बोल्ट को, एक बार अश्विन को, एक बार चहल को और एक बार कुलदीप सेन को, ठीक है। तो एक एक बार सभी के सामने अपना विकेट थ्रो कर रखा है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे मिलर की बात करेंगे, डेविड मिलर तीन बार आउट हो चुके हैं रविचंद्रन अश्विन को, यहां से एक बार आउट हुए एडम जैम्पा को, और यहां देखोगे यूजी चहल को ये भी तीन बार ऑलरेडी आउट हो चुके हैं। संदीप शर्मा के सामने दो बार आउट हो चुके हैं। संदीप डेथ में काफी अच्छी गेंदबाजी करते हैं क्योंकि वो स्लोअर वंस का काफी बढ़िया यूज करते हैं। जेसन होल्डर के सामने एक बार आउट हुए। अब मैं तो चाहूंगा नहीं कि यहाँ पे जेसन होल्डर खेले, ना खेले तो ज्यादा बेस्ट है अपने लिए भी और भाई यहाँ पे राजस्थान की टीम के लिए भी। बाकी ये किस प्रकार का टीम सिलेक्शन करेंगे वो तो टॉस के बाद हमें चीजें क्लियर हो पाएंगी, ठीक है। तो अब एक एक प्लेयर के पूरे मैच मैंने आपको दिखाई है, कुछ ना कुछ आपको जो स्टेट्स है ना वो एक लेवल आपको अप करके दिखाई है ताकि आपकी हेल्प हो जाए और आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना पाओ। वीडियो को पॉज करके, वीडियो को रिवर्स करके भी आप लोग एक बार अच्छे से मैचअप्स देख लेना। हर एक प्लेयर की नोटबुक उठा के ना भाई हर एक प्लेयर की कमजोरी लिख लिया करो, ठीक है। और उसके बाद में फिर अपना टीम सेट किया करो ताकि आपकी काफी हेल्प हो जाए जब आप लोग अपना टीम सेट करो। पूरे मैचेस आपको दिखा दिए। अभी चलेंगे दोस्तों अपनी डेमो टीम देखेंगे, लेकिन सिर्फ डेमो टीम रहेगी, ये चीज आप लोग ध्यान में रखना। यहाँ से बात करेंगे दोस्तों, अभी आप लोग जो मेरा टीम कॉम्बिनेशन है वो देख पाओगे। यहाँ पे से मैंने पिक किया भाई संजू सैमसन को, जोस बटलर को, Yashasvi Jaiswal, David Miller, Shubman Gill, Hardik Pandya, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Yuzi Chahal, Rashid Khan और मोहम्मद शमी, ठीक है। ये फिलहाल मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम है। जहां पे जो मेरी कैप्टनसी रहेगी दोस्तों वो रहेगी यहाँ से शुभमन गिल को, वाइस कैप्टनसी मेरी यशस्वी जायसवाल को रहेगी। अदर ऑप्शंस में अगर मैं बात करूंगा जो कि आपके लिए सेफ ऑप्शन हो सकती है, जोस बटलर को आप लोग as a captain vice captain रख सकते हो, हार्दिक पंड्या, राशिद खान, मोहम्मद शमी और यहाँ पे संजू सैमसन, ये जो पांच प्लेयर है ये भी आपके लिए अच्छी पिक हो सकती है as a captain vice captain. इनमें से भी अगर आप लोग किसी को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करना चाहो तो बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं जोस बटलर को देखो वाइस कैप्टनसी या फिर कैप्टनसी इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि भाई शमी के सामने इनको प्रॉब्लम हो सकती है या फिर भैया इनका विकेट भी जा सकता है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा सेफ अदर ऑप्शंस के हिसाब से जा रहा हूं, जायसवाल के ऊपर ज्यादा सेफली खेलोगे, बटलर आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग अगर आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में चेंजेस करने पड़े तो भाई कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। बाकी ये फिलहाल मेरी डेमो टीम है। अगर मान लीजिए कोई प्लेयर नहीं खेलेगा, अदर कोई प्लेयर खेलता है और अगर चेंज करने पड़ेंगे फाइनल टीम के अंदर तो मैं आपको कहां पे अपडेट करूंगा दोस्तों, वो अपडेट आपको मिलेगी सिर्फ हमारे Telegram Channel पर। ये हमारा Telegram Channel है, ज्वाइन कर लेना। comment सेक्शन और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको लिंक मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई वीडियो पसंद आया हो, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन और स्टेट्स अगर आपको पसंद आए हो ना तो भाई वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि ये स्टेट्स निकालने में बहुत ज्यादा मेहनत लगी है, ठीक है। बाकी चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।